जय महाकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel extra knowledge in Hindi में। मैं आज आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आऊँ। मेरा आज का जो वीडियो है एसएससी एसएससी कांस्टेबल जीडी की जो आप लोग की वैकेंसी निकल के आई थी, पूरी जानकारी आप लोग के पास है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक दिया, लिंक पर क्लिक करके आप लोग यहाँ पे आ जाएंगे। तो SSC GD की जो वैकेंसी है पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी आप लोग की वैकेंसी है। सभी डिपार्टमेंट में आप लोग की वैकेंसियाँ निकाली गई है। मेल फीमेल दोनों ही कैंडिडेट ने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए हैं। वैकेंसियाँ आप लोग की बढ़ाई गई हैं, आप लोग को पूरी जानकारी होगी। जी हाँ, जैसे ही आप लोग नीचे आते हैं आप लोग देखेंगे वैकेंसी की जानकारी और इसमें आप लोग की फॉर्म अप्लाई यानी कि 30 नवंबर 2022 तक आप लोग के फॉर्म अप्लाई हुए। फॉर्म अप्लाई की लास्ट डेट को यहाँ पे इंक्रीज नहीं किया गया। लास्ट डेट में कुछ प्रॉब्लम्स हुई वेबसाइट पे, लेकिन उसके बावजूद भी आप लोग की लास्ट डेट को यहाँ पे इंक्रीज नहीं किया गया, आगे नहीं बढ़ाया गया। जी हाँ, आप लोग को यहाँ पे रिटन एग्जाम, जी हाँ सबसे पहले आप लोग को पता होना चाहिए यहाँ पे रिटन एग्जाम होने वाला और वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहाँ पे दी गई। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, सभी डिपार्टमेंट की वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आप लोग ले सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग का सिलेक्शन प्रोसेस में रिटन एग्जाम है। रिटन एग्जाम की तैयारी आप लोग कर रहे हैं और रिटन एग्जाम की डेट आप लोग को बताई गई है 10 जनवरी 2023 से आप लोग के रिटन एग्जाम यहाँ पे हैं। कोई अभी तक रिटन एग्जाम को लेकर के नोटिस नहीं आया, लेकिन आज जो मैं आप लोग को जानकारी देने वाला हूँ, जिस नोटिस की एसएससी ने एक नोटिस जारी किया उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आप लोग को मेरे इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो आप लोग लास्ट तक देखेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आप लोग को क्लियर कर दूँ, रिटन एग्जाम से रिलेटेड अभी तक कोई नोटिस नहीं आया। रिटन एग्जाम सबसे पहले है और रिटन एग्जाम का सिलेबस आप लोग को यहाँ पे दिया गया। अस्सी क्वेश्चन आप लोग के एक सौ साठ मार्क्स के हैं और साठ मिनट का आप लोग का पेपर यानी कि एक घंटे का पेपर होगा। सभी पार्ट आप लोग के बीस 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 क्वेश्चन आएंगे। एक क्वेश्चन आप लोग का दो नंबर का यानी कि बीस क्वेश्चन चालीस नंबर के। इस प्रकार से आप लोग के अस्सी क्वेश्चन एक सौ साठ मार्क्स के होंगे। एक घंटे का पेपर आप लोग का होने वाला और माइनस मार्किंग आप लोग की यहाँ पे होने वाली है। रिटन एग्जाम के लिए चक्षु प्रकाशन की बुक मार्केट में आई हुई है, अच्छी बुक है, परचेज कीजिए। पूरा सिलेबस आप लोग का इसमें कवर किया गया है। GK, reasoning, math, Hindi, English new pattern पे आधारित है। अस्सी क्वेश्चन एक सौ साठ मार्क्स के। इसके अलावा इनके प्रैक्टिस सेट आते हैं, प्रैक्टिस सेट लगाइए। प्रैक्टिस सेट का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहता है रिटन एग्जाम में मैक्सिमम मार्क्स लाने में। बीस प्रैक्टिस सेट इस दिए गए हैं। बुक परचेज कीजिए, प्रैक्टिस सेट परचेज कीजिए। ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक दिया है, ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। ऑफलाइन भी आप लोग मार्केट से परचेज कर सकते हैं। जी हाँ, रिटन एग्जाम के पे आप लोग फोकस रखिए। रिटन एग्जाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसी के बेस पे आप लोग का सिलेक्शन होने वाला। और नीचे आप लोग को नोटिफिकेशन की भी जानकारी आप लोग को दी गई, नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। इसके अलावा वेबसाइट का लिंक दिया है, वेबसाइट वाले लिंक पे क्लिक करके आप लोग वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। वेबसाइट पे आप लोग का सबसे ऊपर एक नोटिस जारी किया गया पंद्रह दिसंबर का। जी अभी का बिल्कुल नोटिस है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं आप लोग देखेंगे कांस्टेबल जीडी, जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं आप लोग का नोटिस यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो क्या है ये नोटिफिकेशन, पूरी जानकारी आप लोग को मेरे इस वीडियो मिलने वाली। वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखेंगे। तो इसमें जैसे ही आप लोग नीचे आते हैं आप लोग देखेंगे कांस्टेबल जीडी जो आप लोग का सत्ताईस दस दो हज़ार बाईस को जो पब्लिश किया गया था इसका एडवर्टाइजमेंट, इसमें कुछ डिटेल आप लोग को दी गई पैरा ग्यारह चार एक, पैरा चार ग्यारह एक, यानी कि जो नोटिफिकेशन आप लोग अभी डाउनलोड करेंगे उसमें आप लोग देखेंगे पैरा ग्यारह चार ग्यारह पॉइंट चार एक में आप लोग को बताया गया है। इसमें कुछ वुमेन से रिलेटेड है, यानी कि जो प्रेग्नेंट फीमेल वगैरह होती है उनसे रिलेटेड यहाँ पे डिटेल दी गई है। तो यहाँ पे जो एसएससी ने अभी कोरिजेंडम जारी किया है इसमें इन्होंने बताया है, बिल्कुल डिटेल यहाँ पे क्लियर कर दी है, यानी कि जो प्रेग्नेंट वुमेंस होती हैं उनके लिए क्या डिटेल दी गई, उनमें उनके लिए यहाँ पे बताया गया है कि रिपोर्टिंग ऑफ फीमेल कैंडिडेट, वो जो फीमेल कैंडिडेट होंगी उनको पीईटी पीएसटी के समय सेल्फ डिक्लेरेशन यहाँ पे देना होगा अबाउट हर प्रेगनेंसी स्टेटस के बारे में, ठीक है। अपनी प्रेगनेंसी स्टेटस का जो है सेल्फ डिक्लेरेशन यहाँ पे देना पड़ेगा। इफ़ यदि वो डिक्लेयर करती हैं वो प्रेग्नेंट नहीं है तो वो अलाउ की जाएंगी पीईटी पीएसटी के, और यदि वो फॉल्स डिक्लेरेशन करती हैं और पीटी पीएसटी के समय कोई प्रॉब्लम होती है तो सारी जिम्मेवारी जो है फीमेल कैंडिडेट की ही होनी चाहिए होगी, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। और यदि वो कंफर्म करती हैं कि वो प्रेग्नेंट हैं तो उसका जो है यहाँ पे मीन्स कंफर्मेटरी प्रेगनेंसी टेस्ट होगा और जिसमें कि डिक्लेयर किया जाएगा यदि प्रेग्नेंट हैं तो उन्हें टेम्प्रोरी अनफिट कर दिया जाएगा, अनफिट रखा जाएगा। पीटी पीएसटी जो है आप उनका six week after six weeks यहाँ पे लिया जाएगा और उसके लिए उनको मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह यहाँ पे सबमिट करना होगा, ठीक है। और यदि वो पाई जाती है पीटी पीएसटी और डीएमई के समय फिट पाई जाती हैं तो उनको जो मीन्स सीनियरिटीज़ वगैरह होती है, जो भी उनकी रैंक होती है उसके अनुसार उनको जो है पोस्टिंग वगैरह यहाँ पे दे दी जाएंगी। और यदि वो निगेटिव पाई जाती हैं प्रेगनेंसी में तो यहाँ पे जो है ना पीटी पीएसटी यहाँ पे देने दिया जाएगा। तो ये वुमेन कैंडिडेट हैं और प्रेगनेंसी से रिलेटेड है, ठीक है। इसके अलावा मैं आप लोग को बता दूं यहाँ पे कुछ और चीज़ें बताई गई हैं जो कि आप लोग की पैरा तीन पॉइंट तीन में एनसीसी सी सर्टिफिकेट से रिलेटेड है। एनसीसी सी एनसीसी सी सर्टिफिकेट से रिलेटेड है जो कि तेरह पॉइंट तीन में आप लोगों को यहाँ पे दिया गया। तो एनसीसी सी सर्टिफिकेट के बारे में आप लोग को जानकारी होगी, यहाँ पे आप लोग को बेनिफिट मिलता है। जी हाँ, बेनिफिट मिलता है। यदि आप लोग के पास एनसीसी सी है तो आप लोग के पास पाँच परसेंट, एन सी सी बी है तो तीन परसेंट और N C C A certificate दो परसेंट। लेकिन किसका टोटल मार्क्स यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको यहाँ पे इन्होंने कहा है, इसे आप लोग रीड करेंगे। NCC C percent certificate five percent of maximum marks of the examination, ठीक है। आप लोग इसे इस प्रकार से रीड करेंगे, लेकिन नोटिफिकेशन में जो इन्होंने पहले ऐसे लिखा हुआ है एनसीसी सी सर्टिफिकेट पाँच percent of total marks, NCC B certificate तीन percent of total marks, NCC A certificate two percent of total marks. तो टोटल मार्क्स क्या है, ठीक है, तो इसे आप लोग इस प्रकार से रीड करेंगे। कोरिजेंडम जारी करके इन्होंने बता दिया है कि पाँच परसेंट ऑफ मैक्सिमम मार्क्स जो भी हैं आप लोग के, उसके पाँच परसेंट, बी वालों को तीन परसेंट मैक्सिमम मार्क्स के और ए वालों को दो परसेंट आप लोग के जो भी मैक्सिमम मार्क्स हैं एग्जाम के उसके दो परसेंट आप लोग को यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक है। इस चीज़ को यहाँ पे बिल्कुल आ, बिल्कुल डिक्लेयर कर दिया है एसएससी ने, ताकि आगे जाके कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो, किसी प्रकार के केस वगैरह के झंझट में ना पड़े। जी हाँ, इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है आप लोग का पैरा 3.9 में बताया गया candidate give preference in the order of priority. आप लोगों ने दिया है, प्रेफरेंस दिया है प्रियोरिटी के हिसाब से, और एप्लीकेशन फॉर्म जब भी आप लोगों ने ऑनलाइन अप्लाई किया है, filling in all eight preference shall be essential, सारे आठ प्रेफरेंस जो कि एसेंशियल थे। तो यहाँ पे पहले आप लोग का जो लिखा हुआ तो आप लोग देखेंगे तेरह पॉइंट नाइन में इन्होंने बताया give preference of C A P in the order of priority in the online application of filling of all seven preference, seven preference, ठीक है। तो सेवन यहाँ पे इन्होंने लिख दिया, इसको यहाँ पे चेंज करते हुए यहाँ पे इन्होंने एट किया, ठीक है। तो जो चेंजेस किया गया है और जो चीज़ डिक्लेयर है उसकी जानकारी इन्होंने दी है। प्रेगनेंसी से रिलेटेड जानकारी दी है, यदि प्रेग्नेंट वुमेन है तो उनको यहाँ पे इस प्रकार से सेल्फ डिक्लेरेशन को सबमिट करना पड़ेगा। इसके अलावा उसमें बताना पड़ेगा उन्हें कि प्रेग्नेंट हैं या नहीं, उसके बाद ही उन्हें पीटी पीएसटी देने दिया जाएगा। और इसके अलावा कोई गलत जानकारी देंगी तो उसका जो भी रिजल्ट होगा उन्हें ही भुगतना होगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे बता दिया एनसीसी का पाँच परसेंट, तीन परसेंट, दो परसेंट जो भी आपके मैक्सिमम मार्क्स है एग्जाम उसी के अनुसार आप लोग को मिलने वाले हैं। और तेरह पॉइंट नाम में बिल्कुल क्लियर कर दिया कि आठ प्रेफरेंस हैं, उसी के अनुसार आप लोग को यहाँ पे सीट दी जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा और कुछ अभी एसएससी ने जारी नहीं किया गया है। आपके रिटन एग्जाम सही समय पे ही होने वाले हैं दस जनवरी दो हज़ार तेईस को। इसके अलावा भी कोई जानकारी मिलती है तो मैं आप लोगों को जानकारी दूंगा, बट अभी मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा और जान पर लिखूंगा, यदि चैनल पर चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव आप लोग के लिए। Thank you, see you next time.